Hello friends, welcome to long term shares. मैं आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करता हूं और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो देखिए यहां पे सब्सक्राइब का लाल बटन दबा दीजिए और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। चलिए फटाफट पढ़ते हैं। देखिए मैं एक ऐसे स्टॉक पर बताने वाला हूँ, सर Bajaj Finance पर वीडियो डालिए ना प्लीज़। तो माज अली साहब ने पूछा है यहाँ पे, और भी बहुत सारे लोगों को मैं वन बाई वन करके जो जो स्टॉक्स के बारे में नहीं वीडियो बनाया और लोग पूछते हैं तो मैं बनाता जाता हूँ अपने फ्रेंड्स फ्रेंड्स के लिए, सब्सक्राइबर्स के लिए। और thank you दोस्तों, मैं बहुत सारे कमेंट्स हैं, मैं अभी पढ़ नहीं सकता, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। मैं आपको दिल से आभार जताता हूँ, ऐसे ही प्यार और आशीर्वाद बनाए रखिएगा और आप लोग भी खूब कमाइए share market में। कोशिश मेरी यही रहती कि अच्छे अच्छे मैं स्टॉक्स आपको ढूंढ के लाऊँ और बताऊँ उनके। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। Bajaj Finance के पहले हम वेबसाइट पे विजिट कर लेते हैं क्या प्रोडक्ट्स हैं। देखिए फटाफट प्रोडक्ट्स देख लेते हैं। Gold loan, loan against property, home loan, insta credit loan against shares, loan for chartered accountants, loan for engineers, loan for doctors, home loan balance transfer, businesses loan, personal loan, इतने सारे इनके loan प्रोडक्ट्स हैं। और ये एफडी वगैरह भी देखिए, Bajaj finance EMI network, how to use business loan EMI calculator, और ये तो खैर इनकी सर्विसेज हैं, है ना। और यहाँ पे हम देखते हैं इनकी ये प्रोडक्ट्स हैं कि wallet care, insure your credit and debit cards, adjust finance, loan for doctors, business loan, exclusive offer on Bajaj finance RBL bank, है ना। देखिए इतने प्रकार की loan देती है। आप भी चाहें तो इनकी वेबसाइट पे विज़िट कर सकते हैं और भी अधिक जानना हो डिटेल्स में मैंने पूरी वेबसाइट छान मारी, बहुत बहुत सारी चीज़ें एक एक से सेक्ट उसमें कॉलम में जाके मैंने पढ़ा और मैं इनके रिटर्न भी आपको दिखाता हूँ। पहले तो शुरुआत करते हैं कि Bajaj Finance लिमिटेड 12 अप्रैल को 2019 को, आज संडे है यानी फ्राइडे को, जो लास्ट क्लोजिंग थी बीएसई पे 3007 रुपये पे। अब आप पूरा वीडियो देखिएगा, पूरी मेरी बात सुनिएगा, फिर ऐसा आप मत सोचिए कि 3007 रुपये का एक स्टॉक मुझे आप बता रहे हैं। ये 3000 अगर कंपनी अच्छी है, एक्सेलेंट क्वालिटी की है, तो 3000 रुपये कुछ नहीं है, क्योंकि इतना रिटर्न देती है, इतना रिटर्न देती है कि आप बस देखिए। अभी आगे बढ़ते हैं। 52 वीक लो था इसका 1818 रुपये, हाई था 3130, जो हाई के आसपास ही ट्रेड कर रहा है, पहुंच ही गया है। और ये मैं चार्ट आ गया हूँ 2000 सन 2000 से लेके अभी तक के यहाँ पे चार्ट पे कैसे कैसे ये भागा है। 2014 से फिर ये उठना शुरू हुआ है एक तरीके से, तो लगातार ग्रोथ ही दिखाई दी है अभी तक।
बहुत अच्छा पैटर्न है। और देखिए यहाँ पे स्प्लिट भी हुआ था, दस की फेस वैल्यू से दो की फेस वैल्यू में आ गया था और मतलब कि आपके शेयर्स ज़्यादा हो गए थे और बोनस भी दिया था एक पे एक, मतलब अगर आपके पास एक शेयर था दो शेयर हो गया, वन इस टू वन का बोनस भी दिया था। और देखिए डिविडेंड की भी यहाँ पे क्रमशः लाइन बनी हुई, तो हर साल डिविडेंड भी पे करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो ये मार्केट कैप है इसका एक लाख तिहत्तर हज़ार आठ सौ करोड़, ये अब हो गया है क्योंकि कंपनी ने इतनी, इतना प्रॉफिट कमाया, इतनी ग्रोथ की, सेल्स ग्रोथ इतनी हुई इसकी कि इसका कैपिटल भी बढ़ गया। आज लार्ज कैप कंपनी है। ईपीएस है अर्निंग पर शेयर 61.71 की, पी है देखिए 48.73 की, बुक वैल्यू है 286.28 की और प्राइस टू बुक है 10.50 की, इंडस्ट्री पी है 39.36 की और डिलीवरेबल है 31.67 और फेस वैल्यू 2 की है। ऐसे दिग्गज कंपनियों के फंडामेंटल बताने में भी सम्मान की बात होती है। अब बैलेंस शीट पे देखिए यहाँ पे कर्जा देखने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि जो एनबीएफसी कंपनीज होती हैं इनका काम ही है कि पैसा लेके ही पैसे देती हैं और ब्याज से कमाती हैं, सिंपल सी बात है। आइए हम क्वार्टर के रिजल्ट देख लेते हैं। स्टैंड अलोन के हम देख रहे हैं, नॉट कंसोलिडेटेड के। देखिए मार्च 18 में जहाँ 3,534 करोड़ की नेट सेल्स थी, वहीं जून 18 में तीन हज़ार सात सौ इक्यावन इक्यानवे करोड़ की हो गई और सितंबर 18 में 4045 करोड़ और दिसंबर 18 में चार हज़ार छः सौ चौंसठ करोड़ की लगातार देखिए ग्रोथ है यहाँ पे। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी सेम देखिए, जहाँ मार्च 18 में दो हज़ार दो सौ अट्ठानवे करोड़ की थी, वहीं जून 18 में हो गई 2614 की, सितंबर 18 में हो गई 2840 की और दिसंबर 18 में 3193 की। नेट प्रॉफिट में देखिए जहां मार्च 18 में 720 करोड़ की नेट प्रॉफिट थी, वहीं जून 18 में 833 करोड़ की और सितंबर 18 में 920 करोड़ की और दिसंबर 18 में 1022 करोड़ की लगातार क्रमशः ग्रोथ नेट प्रॉफिट में भी इन्होंने बनाए रखा है, ज़बरदस्त। चलिए, एक्सेलेंट क्वालिटी कंपनी, कंपनी है excellent quality, good, average, excellent. तो एक्सेलेंट सेल्स ग्रोथ देखिए 33.44% की है, सेल्स ग्रोथ कितनी ज़बरदस्त है। और पी रेशियो हम देख चुके, आर ओ सी देखिए 25.52% का, आर ओ ई इसका 20.14% का। और अकॉर्डिंग टू मीटर जो इनका प्राइस टू अर्निंग के हिसाब से यहाँ पे वेरी एक्सपेंसिव में ये दिखा रहा है, मतलब कि, अ, जो इसका भाव है। लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि अभी आपको इस भाव में अभी मिलेगा भी नहीं, जिस हिसाब से पंद्रह सौ बारह के आसपास दिखा रहा है। तो इतने सस्ते मुझे आने का सवाल, अगर नीचे मिलता है तो, तो सोने पे सुहागा है। अगर किसी कारणवश कोई प्रॉब्लम हो गई, बहुत बड़ा कुछ दिक्कत आता और इस सेंसेक्स में कोई बहुत बड़ी गिरावट आती और इसमें भी बहुत ज़बरदस्त अगर गिरावट मिलती तो, तो लूटने वाली बात हो जाएगी। लोग भरें ऐसे स्टॉक्स को ख़रीदें।
और लेकिन फिर भी लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप सोचते हैं लंबे समय, तो मैं रिटर्न बताऊंगा कैसे कैसे दे रही है आपको, कभी भी नेगेटिव रिटर्न नहीं दिया है इसने। फाइनेंशियल ट्रेंड देखिए अभी वेरी पॉजिटिव पे है, स्कोर है 25 का। और ये देखिए रिटर्न, जहां 10 साल में जिसने पैसे लगाए थे उसको अड़तीस हज़ार तीन सौ चार परसेंट का रिटर्न, अड़तीस हज़ार तीन सौ चार मतलब तीन सौ चार परसेंट का रिटर्न। तो अड़तीस हज़ार, मुझे लगता है कैलकुलेटर उठाना पड़ेगा तो उसमें थोड़ा समय जाएगा, तो आप इसमें जोड़ सकते हैं कि अड़तीस हज़ार कितने हो जाएंगे। मान लीजिए आपने एक लाख लगाए थे और उस एक लाख को आपको 10 साल में अड़तीस हज़ार तीन सौ चार सौ तीन सौ चार परसेंट का रिटर्न मिला है। एग्जाम्पल के लिए पाँच सालों में सोलह सौ छः सौ परसेंट का रिटर्न है, तो मतलब यहाँ आपके सत्रह लाख रुपए हो गए अगर आपने पाँच साल पहले एक लाख रुपए लगाए थे। तो उसी हिसाब से अकॉर्डिंग टू ऑर्डर वाइज यहाँ भी आप कैलकुलेट कर लीजिए, फिर आप सोचिए कि कितना ज़बरदस्त रिटर्न है। multibagger नहीं, आपको करोड़पति बना दिया है। जिन्होंने कुछ पैसे लगाए होंगे वो तो अरबपति बन गए होंगे। तो वो कैलकुलेटर लेकर आपको एक बार जोड़ जोड़ना पड़ेगा। चार सालों में देखिए पाँच सौ तिरसठ परसेंट का रिटर्न, तीन सालों में तीन सौ ग्यारह परसेंट का रिटर्न, दो सालों में वन थर्टी सेवन परसेंट का रिटर्न, वन ईयर में फिफ्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न, ईयर टिल डेट में मतलब जनवरी से लेके अभी तक तेरह परसेंट, मतलब फिक्स डिपॉजिट में भी इतना नहीं मिलता। सिक्स मंथ में देखिए थर्टी वन परसेंट जो साल भर में मिलना चाहिए वो छः महीने में दे दिया है। और थ्री मंथ्स में देखिए nineteen point seven six percent करो, एक महीने में भी करीब दस परसेंट के आसपास का रिटर्न है एक महीने में। जो फिक्स डिपॉजिट में एक साल में मिलता है सात साढ़े सात आठ साढ़े आठ परसेंट, वो देखिए एक महीने में दे दिया है। वन वीक में तीन परसेंट की डाउन साइड है, वन डे में भी डाउन साइड है। तो फ्रेंड्स देखा आपने रिटर्न, तो कभी भी आपको जब भी आपने पैसे लगाए हैं निराश आपको कभी नहीं किया है। ऐसे दिग्गज कंपनियों में भले ही थोड़ा सा स्टॉक प्राइस महंगा होता, लेकिन कंपनी के मुकाबले कंपनी के वैल्यूएशन के जो वैल्यू के हिसाब से स्टॉक प्राइस सस्ता है। फाइनेंशियल में हम देख ही चुके हैं। और ये देखिए यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग भी देखिए इन्होंने इंक्रीज़ की है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट की, और fifty five point one seven percent की इनके पास ज़बरदस्त होल्डिंग है, एक भी शेयर गिरवी नहीं है। थर्टी एट म्यूचुअल फंड्स की स्कीम ने पैसे लगा रखे हैं। एफ I I ने छः सौ इक्यासी फॉरेन इन्वेस्टर्स कितने समझदार होते हैं, छः सौ इक्यासी लोगों ने twenty point six seven percent की होल्डिंग बना रखी है। और highest public share holder government of Singapore, wow. Individual investors है नाइन पॉइंट वन परसेंट, हम जैसे खुदरा ग्राहक ये हैं।
Finance NBFC company Bajaj house है और 1987 से काम कर रही, चार रुपये पर शेयर का डिविडेंड देती है, लार्ज कैप कंपनी और अपनी इंडस्ट्री में नंबर वन कंपनी है। तो दोस्तों मैंने दिखाया आपको Bajaj Finance के बारे में, तो इसमें मैं पूर्ण रूप से आपको यही कहूँगा कि ये स्टॉक भले ही तीन हज़ार है, इसका प्राइस जो है तीन हज़ार है, लेकिन आपके पोर्टफोलियो में ये होना चाहिए, आपकी जितनी क्षमता हो। हो सकता है कि आप अगर एस I P करते हैं तो किसी मंथ में आप दूसरे स्टॉक की बजाय कुछ इसके भी रख लीजिए, दो तीन ही रख लीजिए, दस हज़ार के ख़रीदने दो तीन आ जाएंगे, दो तीन ही रख लीजिए, है ना। तो बस मैं आज वीडियो यहीं पे वाइंड अप करना चाहूँगा और ज़बरदस्त कंपनी, फिर भी एक डिस्क्लेमर ज़रूर देना चाहूँगा कि अगर कोई भी स्टॉक ख़रीदने और बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप मशवरा कर लें। मेरा काम था एक इन्फॉर्मेशन देना जो उपलब्ध था और मैंने बताया, और मेरा, मेरी, मेरी जो ओपिनियन है, मैं तो ऑब्वियसली अगर Bajaj Finance में आ, मुझे मौका मिलेगा तो मैं ख़रीदूँगा। ऐसे स्टॉक्स अच्छे एक्सलेंट क्वालिटी कंपनी है, ये मुझे कभी नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। Thanks for watching this video.